शर्मा आपका स्वागत करता हूं एक नए प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Result Mitra. नाम से ही स्पष्ट है, यहां पर हमारा और आपका जो जुड़ाव है वह रिजल्ट के लिए होने जा रहा है। और अगर हमें यूपीएस, UPSC CSE अर्थात सिविल सेवा परीक्षा में अपने रिजल्ट को सिक्योर करना है तो कुछ टॉपिक को हमें बहुत गहराई से समझना होगा। और आज आपके सामने ऐसा ही एक टॉपिक है जिसका नाम है Plate tectonic theory. इसको हिंदी में प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत बोला जाता है। जैसा कि मैंने कहा कि अगर हम UPSC CSE की तैयारी कर रहे हैं और उसके सिलेबस से अगर हम परिचित हैं तो आपको ये पता होगा कि यह जो टॉपिक है, अभी तक जो मैंने आपको छह टॉपिक करवाए हैं, छह क्लासेस ली हैं, उन सबसे ये जुड़ेगा और आने वाले जो पांच छह क्लासेस हैं उनसे भी जुड़ेगा। इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक यह है। स्वाभाविक है, जब टॉपिक इंपॉर्टेंट है तो हमारा अप्रोच भी कुछ इसी प्रकार का होना चाहिए कि अभी तक जो भी हमने पढ़ा है उसको हम इस टॉपिक से इंटरलिंक कर दें, और अगर हम टॉपिक इस टॉपिक को आज कंप्लीट कर लेते हैं तो आने वाले टॉपिक से भी इसको हम लोग इंटरलिंक करते रहेंगे, जिससे साइंस का जो अप्रोच है इस टॉपिक को लेकर वह हम विकसित कर पाएंगे। तो आप सभी को good evening, good evening, good evening. Please मुझे एक बार बता दीजिए कि क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? आप सबको good evening, good evening, good evening. सब लोग मुझे एक बार बता दें। आ, एक स्टूडेंट के सर लेक्चर छह का वीडियो नहीं मिल रहा है। बिल्कुल कल ही छह हुआ था। आ, जो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत का वीडियो है, देखिए पड़ा होगा, और वो लेक्चर सिक्स था। चल एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए, एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए, जिससे अधिक से अधिक दोस्तों तक आपका लिंक पहुंच जाए। बहुत अल्टीमेट ये टॉपिक है और जितना टॉपिक अल्टीमेट है मेरा अप्रोच भी उतना ही अल्टीमेट होगा समझाने का। आप देखिएगा हम लोग चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। ये मेरे विषय में संक्षिप्त परिचय है। आ, कुछ लोगों को लगेगा कि सर के पास क्या एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Plate tectonic theory, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। सिद्धांत क्या है उसको कुछ देर के लिए हम भूल जाते हैं, ठीक है, सिद्धांत को कुछ देर के लिए भूल जाते हैं, थोड़ा सा गोल मटोल बातें कर लेते हैं। जितनी भी बातें करेंगे ये हमारे सिद्धांत से जुड़ी हैं, इसलिए केयरफुल तरीके से सुनिएगा।
अगर हम दूर से ऊपर से कहीं देखें तो हमें अपनी पृथ्वी कुछ ऐसी दिखाई देगी, ठीक है। इसी तरह से हमसे कोई कहता है कि भाई पृथ्वी बना दो तो हम ऐसी गोला खींच देते हैं। हाँ, ये जरूर नहीं बना पाते नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, कुछ लोग तो अपने देश का नक्शा नहीं बना पाते, खैर, लेकिन पृथ्वी ऐसी है। पृथ्वी के प्रतिरूप को बोला जाता है ग्लोब, राइट। पृथ्वी के प्रतिरूप को बोला जाता है ग्लोब। तो ग्लोब ऐसा दिखाई देता है। अब हम इस पृथ्वी और इस ग्लोब को देखते हैं तो हमें, मतलब मुझे खासकर ऐसा लगता है कि यह जो गोला है ये कुछ ऐसा है, फुटबॉल जैसा। आपको भी लगता है क्या ऐसा? नहीं लगता है तो लगने लगेगा। बस इस गोले में, अर्थात हमारी पृथ्वी के गोले में और इस गोले में एक अंतर है। आप कहेंगे सर कलर का अंतर है, ना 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 ना, कलर की बात नहीं है। मैं जब इस फुटबॉल को देखता हूं तो इसमें कुछ टुकड़े हैं और ये पूरा टुकड़े, ये सभी टुकड़े मिलकर फुटबॉल का निर्माण करते हैं। इसका मतलब है कि अगर मैं इसमें से एक टुकड़ा निकाल दूं, ये फुटबॉल क्या हो जाएगा, इसकी हवा निकल जाएगी, ये पिचक जाएगा। तो मेरे अंदर एक प्रश्न आया कि हाँ, ये जो फुटबॉल है ये कुछ टुकड़ों से जुड़कर बना है, क्या मेरी पृथ्वी या आपकी भी पृथ्वी क्या ऐसे टुकड़े से जुड़कर बनी है या फिर ये एक लेयर है, एक कंटिन्यूअस लेयर है? जैसे आप सब लोगों ने बचपन में, आप लोगों ने, अब तो आप फुटबॉल खेलते होंगे, लेकिन बचपन में आपने देखा होगा एक गोल गेंद आती थी बड़ी सी, इतनी बड़ी सी, प्लास्टिक, मतलब आ, सिंगल, उसमें टुकड़े नहीं होते। फुटबॉल में क्या टुकड़े होते हैं, और आपने देखा होगा दस रुपए बीस रुपए की आज में बिकती है, प्लास्टिक की थी, है ना, है ना, उस मोटी परत की, और वो सिंगल लेयर हुआ करती थी, अर्थात उसमें ऐसे टुकड़े नहीं होते थे। तो वो भी तो क्या था, ऐसे गोल हुआ करता था। तो मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि जो हमारी पृथ्वी है वह ऐसे टुकड़ों से जोड़कर बनी है, या जो बचपन में हम लोग बीस रुपए की तीस रुपए की एक गेंद आती थी बड़ी सी, जो एक ही थी, उसमें टुकड़े नहीं थे, वो पूरा एक ही भाग हुआ करता था, प्लास्टिक का एक पूरा भाग ही मिलकर क्या बनता था, वो बड़ी गेंद के रूप में बनता था। तो ये मेरे अंदर प्रश्न रहता था। अब इस प्रश्न को मैंने यहां पर देखने का प्रयास किया तो मुझे ये लगा कि यह जो हमारी पृथ्वी है ना, ये कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी है। कैसे टुकड़े? क्या मैं इसको एक टुकड़ा कह सकता हूं जो महाद्वीप है? क्या मैं इसको एक टुकड़ा कह सकता हूं जो एक महाद्वीप है? क्या मैं इसको एक टुकड़ा कह सकता हूं? क्या मैं इसको एक टुकड़ा कह सकता हूं? तो आप कहेंगे हां सर कह सकते हैं। तो फिर प्रश्न आएगा कि क्या इतने ही टुकड़े से मिलकर पृथ्वी बनी है? नहीं, यह तो स्थलीय भाग है। अब हमारी इसी पृथ्वी पर, इसी पृथ्वी पर तो जल है, ये तो स्थलीय भाग, ये जल है। अब आप कल्पना कीजिए पृथ्वी कैसी होगी।
हमारी जो पृथ्वी एकदम प्लेन दिखाई देती है, क्या ये एकदम प्लेन होगी? क्या हमारी जो पृथ्वी एकदम प्लेन होगी? नहीं। पृथ्वी का ये जो स्थलीय भाग है ये ऊपर उठा हुआ होगा, राइट? जैसे, और उठा होने का मतलब है कि इसकी ऊंचाई ज्यादा होगी, समुद्र तल से ऊंचे भाग है ये। और जो सागर है, जो सागर महासागर है, वह क्या होगा? एक गड्ढे नुमा भाग। ये दूसरे शब्दों में कहें तो यहां पर देखिए, इधर भी एक स्थल है, इधर भी स्थल, इधर भी स्थल, इधर भी स्थल, और इन दोनों के बीच में एक गड्ढे नुमा भाग है जिसमें जल भर गया, इसको बोलते हैं हम महासागर। तो यह हमारा हुआ महाद्वीप और यह हुआ महासागर। अब महाद्वीप और महासागर मिलकर क्या कर रहे हैं? पृथ्वी का निर्माण कर रहे हैं। तो अगर मैं ये कहूं कि जो हमारी पृथ्वी है वह भी कुछ इसी तरह के टुकड़ों से जुड़कर बनी है, जिसमें कुछ टुकड़ों पर स्थलीय भाग होगा, कुछ टुकड़ों पर गड्ढा होगा जिसमें जल भरा होगा, उसको हम जलीय भाग बोल सकते हैं। तो अगर सिंपल हम मैप देखते हैं तो हमें कुछ ऐसा नजर आता है। लेकिन जो मेरी क्यूरियोसिटी थी कि आखिर हमारी जो पृथ्वी है वो कुछ टुकड़ों से तो जुड़कर नहीं बनी, तो मैंने इसको पढ़ना चालू किया। आप जैसे विद्वान लोगों से मैंने पूछा कि आखिर ये हमारी पृथ्वी एक लेयर है, पूरा कंटिन्यूअस एक भाग है, या फुटबॉल की तरह कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी है। तो आप में से ही कुछ विद्वान लोगों ने मुझे बताया, इस मैप को देखो। तो मैंने कहा ये तो वर्ल्ड का मैप है। कहीं उन्होंने और कहा कि और ध्यान से देखो। मैंने कहा ठीक है, मैं देखता हूं। अब मैं जब इसको देख रहा हूं तो मुझे एक टुकड़ा यहां पर मिलता है, एक टुकड़ा यहां पर मिलता है, एक टुकड़ा यहां पर, एक टुकड़ा यहां पर, एक टुकड़ा यहां पर हमें देखने को मिलता है, यहां पर, यहां पर। तो मैंने पूछा ये लकीरें क्या बताती हैं? तो उन्होंने कहा ये लकीरें ये बता रही हैं कि जो आपका प्रश्न था कि पृथ्वी कंटिन्यूअस एक लेयर है या कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी है, तो उन्होंने कहा ये टुकड़ों से जुड़कर बनी है। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा ये मैं कैसे मान लूं कि पृथ्वी टुकड़ों से जुड़कर बनी है? तो उन्होंने कहा कि आपने जैसे फुटबॉल के विषय में सोचा, तो मैंने कहा तो क्या फुटबॉल की क्या विशेषता है? मैंने कहा फुटबॉल तभी तक फुटबॉल है जब तक इसके किनारे पर ये जो सिलाई हुई है ना, एक सिलाई, ये देखो, एक सेकंड एक सेकंड। उन्होंने कहा कि देखो ये जो किनारा है, जब तक क्या है ये जुड़ा हुआ है, जब तक ये क्या है जुड़ा हुआ है, तब तक ये फुटबॉल है। अगर यहां से क्या हो हवा निकल जाए, यहां से क्या हो हवा निकल जाए, तो क्या होगा, ये पिचक जाएगा, ये फुटबॉल के रूप में नहीं रह जाएगा।
ठीक है, तो इन्होंने कहा ठीक इसी तरह से जब आप इन टुकड़ों को देखोगे तो इन टुकड़ों के किनारे कई तरह की एक्टिविटी होती है। जैसे हम फुटबॉल पर किक करते हैं तो इसके अंदर की हवा इधर से उधर जाती है, और अगर मैं इस टुकड़े पर किक करूंगा तो इसका असर पूरे फुटबॉल पर होगा। ठीक जो हमारी पृथ्वी है ये भी कुछ टुकड़ों से मिलकर बनी है और इन टुकड़ों के किनारे पर कई तरह की एक्टिविटी होती है। अर्थात उन्होंने मुझे इस चीज के लिए कन्विंस कर लिया, समझा लिया कि पृथ्वी एक कंटिन्यूअस लेयर नहीं है। तो मैंने कहा कि मैं आपकी बात पर कैसे भरोसा करूं? तो उन्होंने कहा मेरी बात पर भरोसा मत करो, आप क्या करो, एक थ्योरी पढ़ लो जिसका नाम है Plate tectonic theory. तो Plate tectonic theory के माध्यम से मैं यही प्रूव करने जा रहा हूं कि हमारी जो पृथ्वी ऐसी दिखती है, जो ग्लोब हमको ऐसा दिखता है, ये एक सिंगल लेयर नहीं है, अर्थात यह मिट्टी का एक पूरा भाग नहीं है, इसमें बीच-बीच में ये कुछ चीजें जुड़ी हुई हैं। जैसे आप लोगों ने बचपन में तरबूज बनाया होगा, तो तरबूज बना, मिट्टी का जो तरबूज बनाए होंगे तो मिट्टी को गोल किया होगा, फिर उसमें लकीरें बनाई होंगी, लकीरों के बीच में लाल लाल, फिर ग्रीन ग्रीन कलर भरा होगा, ऐसे ही तो बनाते थे तरबूज, है ना, मिट्टी का। तो बस उस तरबूज को हम क्या करते थे, मिट्टी का एक टुकड़ा होता था और एक टुकड़े पर लकीर बनाकर कलर भर देते थे, तो हमारी पृथ्वी बन जाती थी, तरबूज बन जाता था कुछ भी। हमारी जो पृथ्वी है बस ये अलग-अलग टुकड़ों से मिलकर बनी है, जैसे फुटबॉल अलग-अलग टुकड़ों से मिलकर बना है। जैसे कि इस फुटबॉल से कोई भी टुकड़ा अलग नहीं हो सकता, ठीक इसी तरह से ये जो हमारी पृथ्वी है हर टुकड़ा जुड़कर पृथ्वी का निर्माण करता है और यह सभी जो टुकड़े हैं अपने आप में इंपॉर्टेंस रखते हैं, इक्वल इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो इसी सिद्धांत का नाम है Plate tectonic theory. इसको मैं समझाने जा रहा हूं। क्या मैं जो ब्रीफ किया उसको आप समझ पाए? जो मैंने अभी तक आपको ब्रीफ किया क्या उसको समझ पाए? फिर मैं आगे बढ़ जाता हूं और बिल्कुल बेसिक से अभी मैंने ब्रीफ इसलिए किया ताकि आप टॉपिक को इंटरलिंक कर सकें कि आखिर मैं कहना क्या चाहता हूं, क्योंकि कुछ लोग पहली बार इस सिद्धांत पढ़ रहे होंगे। क्लियर? तो चल ओके, तो सेशन को लाइक शेयर कर लो बच्चों, सेशन को लाइक शेयर कर लीजिए। सेशन को मतलब ये तो आपका एक टास्क होना चाहिए। लोगों ने आ, जो है कि गुरुजनों के लिए क्या-क्या किया, हम लोग आज खुद जब अपने गुरुजनों से मिलते हैं तो लगता है कि क्या ही कर बैठे, मतलब क्या अर्पित कर दें। तो कम से कम इतना तो कर दिया करो कि सेशन को जो है कि एक स्टूडेंट, मैं ये मानता हूं कि 10-20 लोगों तक भी अगर सेशन को शेयर कर देंगे तो खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए मैं आपको प्लेट टेक्टोनिक्स सिद्धांत बताता हूं। इस सिद्धांत पर आने से पहले मैंने जो आपको कल टॉपिक बताया था वह था, एक मैंने आपको बताया था स्थलीय विस्थापन सिद्धांत, ठीक है, मैंने आपको बताया था स्थलीय विस्थापन सिद्धांत, और यह सिद्धांत किसका था? यह था एफ बी टेलर का। और मैंने आपसे कल भी कहा था कि यह जो सिद्धांत है आगे आने वाले सिद्धांत का आधार बनेगा, यह हमने देखा था। इसमें हमने ये पता किया था कि भाई यह एफ बी टेलर साहब यह कहना चाहते थे कि जो स्थलीय भाग है उसका विस्थापन हुआ है, स्थलीय विस्थापन हुआ है। इसी चीज को प्रूव करने के लिए इन्होंने अपनी बात कहा था। और ठीक इसी तरह से कल हमने एक सिद्धांत देखा था जिसका नाम था महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। और महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत में वेगनर महोदय ने कहा था कि महाद्वीपों का विस्थापन हुआ है, महाद्वीपों का विस्थापन। बस इन दोनों लोगों के साथ जो लिमिटेशन थी वो यह थी, यह लोग यह नहीं बता पाए कि आखिर यह स्थलीय विस्थापन या महाद्वीपों का विस्थापन क्यों रहा। लेकिन कल इन लोगों ने कहीं ना कहीं इस सिद्धांत की नींव तैयार कर दी थी और यह बताने का प्रयास किया था कि जो महाद्वीपीय भाग है वह स्थिर नहीं है, वह गति करते हैं। तो इन सिद्धांतों में को और एक विकसित करते हुए ये जो प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत है, यह सिद्धांत विकसित हुआ। और देखेंगे कि कल जो इन लोगों ने बातें की थी, कुछ कुछ सिद्धांत उसी तरह की बात करेगा, पर बस इनकी कमियों को दूर कर देगा। इन दोनों सिद्धांतों में अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था ये दोनों लोग यह नहीं बता पाए कि महाद्वीपों का विस्थापन किस वजह से हो रहा। बताने का उन्होंने प्रयास किया, लेकिन उनका जो तर्क था वो बहुत अच्छा था नहीं। इन लोगों ने कह दिया कि ज्वारीय शक्ति के कारण महाद्वीपों का विस्थापन हुआ है, जो कि ठीक नहीं बैठता। इस सिद्धांत ने क्या किया, इनकी कमियों को दूर किया और बिल्कुल एक नया शानदार जो है कि सिद्धांत दिया। और यह जो सिद्धांत है इसी का नाम है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। तो आइए हम जो है कि इस प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत को समझने का प्रयास करते हैं। और ये जो टॉपिक है इसमें हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे उसको सबसे पहले हम यहां पर नोट कर लेते हैं। तो अब हम सिद्धांत में ये देखेंगे कि आखिर ये प्लेटें क्या होती हैं। फिर हम ये देखेंगे कि प्लेट का जब हम अर्थ समझ जाएंगे कि प्लेट क्या होती है, प्लेट का क्या अर्थ है, फिर हम ये देखेंगे कि आखिर ये विवर्तनिकी क्या है, टेक्टोनिक किसको कहते हैं, विवर्तनिकी क्या है या टेक्टोनिक किसको कहते हैं, है ना। फिर हम ये देखेंगे ये जो सिद्धांत है, ये सिद्धांत कहना क्या चाहता है, ये जो सिद्धांत है ये क्या कहना चाहता है। फिर हम ये देखेंगे कि आखिर यह जो आ, सिद्धांत है जिन चीजों को कहता है, यह भी कहेगा कि महाद्वीपों का विस्थापन होता है, स्थलीय भाग का विस्थापन होता है। तो हम देखेंगे कि आखिर इसमें जो विस्थापन है उसके पीछे का क्या कारण बताया गया है, क्या यह भी अतार्किक बात करता है या फिर तार्किक बात करता है। फिर हम देखेंगे इस सिद्धांत के प्रमाण क्या है, आखिर किन चीजों पर यह सिद्धांत अपने आप को प्रमाणित करने का प्रयास करता है। और फिर ये देखेंगे कि इस सिद्धांत के माध्यम से हम किन-किन आकृतियों की व्याख्या करते हैं, किन-किन आकृतियों की हम जो है कि वैज्ञानिक व्याख्या कर पाते हैं, ठीक है, किन-किन आकृतियों की हम व्याख्या कर पाते हैं इसको देखें। और फिर उसके बाद सबसे लास्ट में देखेंगे कि आखिर इस सिद्धांत की सीमाएं क्या हैं, इसकी सीमाएं क्या हैं। सीमाएं का मतलब यह है, एक सेकंड देना बच्चों, ये ठीक नहीं लग रहा है, है ना। सीमाएं का मतलब यह है कि आखिर क्या यह सिद्धांत एकदम परफेक्ट है कि इसमें भी कुछ खामियां रह गई थी, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आप इस फ्लो चार्ट से देख और समझ पा रहे होंगे, हम बहुत बेसिक तरीके से इसको समझने वाले हैं, ठीक है। आइए हम स्टार्ट करते हैं इसको। जो मैंने आपको अभी प्रश्नों का एक क्रम बताया कि कैसे मेरे मन में ये प्रश्न आया कि पृथ्वी ऐसी है, फुटबॉल की जैसी है, या फिर जो है कि प्लास्टिक की गेंद की तरह है, जितनी चीजें हैं सब मैं इसको यहां पर यूज करने वाला। तो आइए अब देखिए प्लेट क्या है। सबसे पहले अगर हमें सिद्धांत को समझना है तो इसका पहला जो शब्द है प्लेट, उसको समझना होगा। तो यहां पर प्लेट का अर्थ है कि पृथ्वी के पृथ्वी के ठोस ऊपरी सतह को, ठोस ऊपरी सतह को हम क्या कहते हैं, प्लेट कहते हैं। अच्छा, अब देखिए आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने कॉपी पेन निकाल लिया होगा और इसको बनाना चालू कर दिया होगा, और कुछ लोग ऐसे होंगे जो अब यह मैसेज टाइप कर रहे होंगे कि क्लास खत्म हो और हम व्हाट्सएप पर या Telegram पर मैसेज भेज दें कि सर पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो। अरे प्रभु, पीडीएफ से कुछ नहीं होने वाला है, नोट्स बनाइए। टॉपर्स को देखा है आपने ना, टॉपर बनना है ना। और अभी कुछ देर पहले मैंने क्लास में यही बताया था कि आपके अंदर क्या होना चाहिए, तो बनाना चालू करिए, ठीक है। हाँ, नोट्स जब मिलेगा तो सबको मिलेगा, ऐसा नहीं है कि हमने कोई प्रीमियम चार्ज रख रखा है कि कुछ लोगों को देंगे कुछ लोगों को नहीं देंगे। चलो यहां पर तो पृथ्वी के ठोस ऊपरी सतह को हम प्लेट कहते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब क्या हुआ ये समझिए। मैंने कहा कि यह जो हमारी पृथ्वी है गोल जैसी तो जरूर है, लेकिन इस गोल पृथ्वी पर मैंने आपको बताया था कि अगर हम देखें तो इस पृथ्वी के किसी हिस्से में महाद्वीप होगा, स्थलीय भाग होगा और इसी पर क्या होगा, जलीय भाग होगा। और मैंने आपको एक चीज और बताया था कि जो पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग है इसको हमने क्या नाम दिया था, इसको हमने पृथ्वी की आंतरिक संरचना पढ़ते समय क्या नाम दिया था, इसको हमने कहा था क्रस्ट। और इसके नीचे जो दूसरी परत थी उसको हमने नाम दिया था मेंटल और तीसरा था कोर, राइट, यही तो हमने बताया था। तो क्रस्ट हो गया, मेंटल हो गया और कोर हो गया, ठीक, यही हमने डिस्कस किया था। तो देखिए क्रस्ट का मतलब क्या है, पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग, और इसी ऊपरी भाग पर किसी हिस्से पर क्या है, हमें महाद्वीप देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसी जो है कि किसी पृथ्वी के किसी हिस्से पर क्या होगा, हमें जलीय क्षेत्र देखने को मिलेगा। तो देखो जब हमने लिखा कि पृथ्वी के सबसे ऊपरी ठोस सतह को हम क्या कहते हैं, प्लेट कहते हैं, तो महाद्वीप वाली जो बात है वह तो तुरंत आपके दिमाग में विजुलाइज हो गई होगी, हाँ हाँ कि प्लेट का मतलब है कि जितने भी महाद्वीप हैं। लेकिन सोचो क्या महाद्वीप ही सिर्फ ठोस भाग है? नहीं, महासागर जो है, एक चीज समझिए, जो महासागर है वो महासागर भी तो किसी बॉटम पर टिका हुआ है ना। महासागर का जो जल है उसके नीचे भी तो बॉटम होगा ना, अर्थात अगर आप महासागर के नीचे जाओगे तो आपको क्रस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा ना, या महासागर का बॉटम मिलेगा कि नहीं। आखिर महासागर का मतलब क्या है, एक कटोरे नुमा संरचना जिसमें पानी भरा है। तो भैया कटोरे का जो बॉटम होता है वो क्या होता है, सॉलिड होता है कि नहीं, उसी पर तो पानी टिका हुआ है। तो जब हम प्लेट शब्द यूज करते हैं तो इसका मतलब क्या है, पृथ्वी का क्रस्ट का सबसे क्रस्ट वाला भाग समझ सकते हैं, और क्रस्ट वाला जो भाग है वो कैसा है, ठोस है। तो पृथ्वी के ठोस ऊपरी सतह को हम प्लेट कहते हैं। और इसी के कारण अभी जब मैं आपको प्लेटों के नाम बताऊंगा तो आप बहुत खुश हो जाएंगे। जैसे अगर हमसे कोई पूछे कौन कौन सी प्लेट है, तो देखो यह एक प्लेट है जिसका नाम है नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, यह एक प्लेट है, ठीक है, यह एक प्लेट है, यह एक प्लेट है, यह एक प्लेट है, ठीक है, यह एक प्लेट है, प्लेटें दिख रही हैं। तो ये क्या है, ठोस भाग, लेकिन ये भी तो एक प्लेट है। ये पैसिफिक ओशन वाला जो भाग है, ये जो भाग है, ये भी तो क्या है, प्लेटें हैं।
इसका मतलब है कि जो महासागर का बॉटम है उसको भी हम प्लेट के रूप में कंसीडर करते हैं। तो यहां पर हमने क्या लिखा कि पृथ्वी के ठोस ऊपरी सतह को प्लेट कहते हैं। और यहां पर एक संस्था का मैं नाम लिखना चाहूंगा। क्या इस संस्था का आपने नाम सुना है? क्या आपने इस संस्था का नाम सुना है? सब लोग बताइए, क्या आप सब लोगों ने इस संस्था का नाम सुना है? तो ये जो संस्था है इसका ये कहना है कि भैया ये जो हमारी पृथ्वी बनी है ये सात बड़ी प्लेटों और लगभग बीस छोटी प्लेटों और टोटल सौ प्लेटों से मिलकर क्या है, हमारी पृथ्वी बनी है। इसका मतलब है कि जो हमारी पृथ्वी है वह फुटबॉल जैसे ही कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी है। बस फुटबॉल में एक कॉमन चीज क्या है, सभी टुकड़े एक आकार के हैं और एक निश्चित क्रम में जुड़े हुए हैं। जबकि पृथ्वी पर अगर हम देखें तो पृथ्वी पर 20 बड़ी प्लेटें हैं, सॉरी सात बड़ी प्लेटें हैं, 20 छोटी प्लेटें हैं और टोटल लगभग 100 प्लेटों से जुड़कर बनी है, अर्थात छोटी बड़ी प्लेटों से जुड़कर हमारी पृथ्वी का निर्माण हुआ है। और जब हम पृथ्वी कहते हैं इसका मतलब है कि हम यह कहना चाहते हैं कि कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी हुई एक गोल आकृति जिसके किसी हिस्से में महाद्वीप है, किसी पर महासागर। तो क्या हम प्लेट समझ पाए? प्लेट क्या है? क्या हम प्लेट समझ पाए? सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए। इतने अच्छे तरीके से इस टॉपिक को बच्चे पढ़ लेना है ना कि जब आप किताब पढ़ो, कोई आप दोबारा लेक्चर देखो तो आपको लगे कि कितने कम बातें लिखी हुई हैं, आप कितना जानते हो। ठीक है, चलो तो हमने कहा सात बड़ी और बीस छोटी और टोटल सौ प्लेटों से मिलकर बना है। प्लेट हमने देख लिया और प्लेटों को देखने के लिए आप यह मैप देख लीजिए। यहां पर आपको प्लेटें दिखाई गई हैं। कौन कौन सी प्लेटें दिखाई गई हैं? छोटी और बड़ी कुछ प्लेटों को हमने दिखाया है। पूरी सौ प्लेटों को दिखाएंगे तो दिमाग आपका चकरा जाएगा और हमें देखना भी नहीं। यहां पर देख सकते हैं नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, यहां पर जुआन डी फूका प्लेट, यहां पर कैरेबियन प्लेट, यहां को कोकोस प्लेट, यहां पर साउथ अमेरिकी प्लेट, यहां पर नाजका प्लेट, यहां पर पैसिफिक प्लेट, यहां पर स्कोशिया प्लेट, यहां पर अंटार्कटिका प्लेट, यहां पर अंटार्कटिका प्लेट पूरी इस तरह से, यहां पर Africa plate, Arabian plate, Indian plate, Eurasian plate, North अमेरिकी प्लेट, ऑस्ट्रेलिया प्लेट। ठीक है, क्लियर है?
चलो अब मैं यहां पर सात जो बड़ी बड़ी हमने प्लेटें बताई इसका नाम लिख देता हूं, लेकिन लोग नहीं तो लोग कहेंगे कि सर मैप पर तो हमने देख लिया लेकिन बड़ी कौन सी है छोटी कौन सी है हम डिफरेंस नहीं कर पा रहे हैं। तो देखो सात प्लेटों में एक पहला है नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, दूसरा है साउथ अमेरिकी प्लेट, तीसरा है आपकी अफ्रीकी प्लेट, तीन प्लेटें, ये जो तीन महाद्वीप आपने देख लिए, ठीक है। चौथा प्लेट है आपकी अंटार्कटिका प्लेट, ये मैं देखो शॉर्ट में लिख रहा हूं, आप पूरा लिखते चलिए, अंटार्कटिका प्लेट, ठीक है। पांचवी है Indo Australian plate, Indo Australian plate, ठीक है। जो छठवीं प्लेट है वो है यूरेशियन प्लेट, वह है आपकी यूरेशियन प्लेट। और सातवीं जो प्लेट है वह प्रशांत महासागरीय प्लेट, प्रशांत महासागरीय प्लेट, ठीक है। ये सात प्लेटें हैं। बीस छोटी प्लेटों का अगर आपसे नाम पूछ लिया जाए तो बहुत सी प्लेटें हैं, जैसे यहां पर जितनी प्लेटें दिख सकती हैं इन प्लेटों के अलावा वो सब क्या है, छोटी छोटी प्लेटें हैं। और इन प्लेटों के सम्मिलित रूप से ही हमारी पृथ्वी बनी है। अर्थात जो ये हम मैप देखते हैं, जिस आ, जो हम वर्ल्ड का मैप देख रहे हैं, यह क्या है, कुछ प्लेट, जो हमारा देश है यह किसी प्लेट का हिस्सा है, यह जो महाद्वीप है किसी प्लेट का हिस्सा है, यह जो महाद्वीप है किसी प्लेट का हिस्सा है, यह जो देश है किसी प्लेट का हिस्सा है। तो हर देश किसी ना किसी प्लेट का हिस्सा है। और जो हमारी पृथ्वी है वह कुछ इस तरह से, जैसे फुटबॉल कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनता है, ठीक हमारी गोल जो पृथ्वी है ये भी कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी है। इन्हीं टुकड़ों को हम बोलते हैं प्लेट। और प्लेट का मतलब है कि पृथ्वी का सबसे ऊपरी ठोस भाग जिस पर महाद्वीप और महासागर हैं, इन्हीं को हम प्लेट बोलते हैं। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अब हम समझते हैं कि आखिर विवर्तनिकी क्या है, ठीक है। विवर्तनिकी, प्लेट हमने समझ लिया। विवर्तनिकी का मतलब होता है कि जो प्लेट है, जो प्लेट, एक सेकंड दीजिए, जितनी भी प्लेट है, है ना, एक सेकंड, तो प्लेटों के किनारे, प्लेटों के किनारे होने वाली, प्लेटों के किनारे होने वाली क्रियाओं को हम क्या कहते हैं, विवर्तनिकी कहते हैं। प्लेटों के किनारे होने वाली क्रियाओं को विवर्तनिकी कहते हैं। क्या मतलब है इसका? आप सब लोगों ने फुटबॉल जरूर खेला होगा। आप जब क्या करते हैं, फुटबॉल खेलते रहते हैं, तो आपने देखा होगा कि जहां पर ये किनारे हैं, जहां पर सिलाई हुई है, यहां से क्या होता है, ये फुटबॉल फट जाता है, उसकी सिलाई क्या होती है, हट जाती है, ये जो किनारे हैं, ठीक है। अब ठीक इसी तरह से ये जो हमारी पृथ्वी है, इसके अंदर बहुत सी चीजें होती रहती हैं। जैसे कि मैंने आपको मैंने आपको पृथ्वी की आंतरिक संरचना और ज्वालामुखी वाले चैप्टर में बताया था कि जो पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के अंदर कितना अंदर, लगभग 100 से लेकर 200 किलोमीटर की गहराई पर, है ना, यहां पर क्या होता है, यहां पर है मैग्मा चैम्बर, यहां पर क्या है, मैग्मा चैम्बर। और मैग्मा चैम्बर में क्या होता है, तापमान ज्यादा होता है। और जब तापमान ज्यादा होता है तो वहां से जो संवहन तरंगे हैं, जो कन्वेक्शनल करंट हैं, वो पृथ्वी के अंदर से ऊपर की ओर आती हैं। संवहनी तरंगों को मैं दो बार बहुत डिटेल में समझा चुका हूं, आज संक्षेप में समझ लीजिए। पानी का आप कोई, आप कभी पानी गर्म करते हैं तो आपने किसी बर्तन में पानी रखा और गैस चालू किया, तो गैस जो है वह हीट जो है वह क्या हो, किसी बर्तन के बॉटम को मिलती है। ऐसे कटोरा रखा है, गैस चालू किया तो हीट जो है वह इस बर्तन के बॉटम को मिल रही है और इस बॉटम से हीट जो है ऊपर की ओर उठता है और इसी के कारण नीचे से लेकर पूरा पानी गर्म हो जाता है। आप जब खाना बनाते हो, दाल बनाते हो, सब्जी, तो उसमें जो बबल्स उठता है वो भी क्या है, संवहन तरंग का ही एग्जाम्पल। तो जब पृथ्वी के अंदर संवहन तरंगे क्या करती हैं, ये जब गति करेंगी, अब बताओ जब इस, मान लो इस फुटबॉल के अंदर क्या हो जाए, ये फुटबॉल लोहे का है, लोहे के टुकड़ों से जुड़कर बना है और इसमें खूब ज्यादा हीट हो जाए, तो क्या अंदर का जो हीट है वह इसके किनारों को कमजोर करेगा कि नहीं, और कहीं ना कहीं से वह हीट बाहर निकलने का प्रयास करेगा कि नहीं करेगा। तो ठीक इसी तरह से यहां पर यह जो प्लेटों के किनारे कई कारणों से कुछ गतिविधियां होती हैं और इन किनारों पर जो भी गतिविधियां होती हैं उनके अध्ययन को हम विवर्तनिकी कहते हैं। विवर्तनिकी का मतलब है कि जो प्लेटें हैं उनके किनारों पर होने वाली गतिविधि। कैसी गतिविधि, देखो हम आगे चलकर अभी देखेंगे कि यहां पर क्या होगा, कुछ गतिविधि होगी, यहां पर क्या होगा, गतिविधि होगी, यहां पर क्या होगा, यहां पर देखेंगे तो पर्वत भी बनेगा एंडीज, यहां पर रॉकीज बनेगा, यहां पर ज्वालामुखी क्रिया होगी, यहां पर अगर हम देखेंगे तो हिमालय बनेगा, भूकंप आएगा। तो भूकंप, ज्वालामुखी जैसी क्रियाओं का होना। यहां पर जब हम देखेंगे तो आगे चलकर हमें पता चलेगा कि महासागर में एक बहुत बड़ा पर्वत बन रहा है। ये पर्वत कैसे बन रहा है, वो अभी क्या है, किसी प्लेट का हिस्सा है। ठीक इसी तरह से हम जब देखेंगे तो जो प्लेटों के किनारे हैं बहुत सी गतिविधियां होती रहती। जैसे यहां पर आप देख सकते हो जापान, और आप सब लोगों ने सुना होगा कि जापान में भूकंप और ज्वालामुखी आते रहते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि प्लेट के किनारे, अर्थात ये जो प्लेटों के किनारे हैं ये क्या है, काफी संवेदनशील एरिया हैं, जिन जिनके किनारों पर पृथ्वी के अंदर से कई तरह की हलचल होती है, कई तरह से जो है कि प्लेटें एक दूसरे से घर्षण करती हैं, टकराती हैं। तो प्लेटों के किनारे जो कुछ भी होगा उसको हम बोलेंगे विवर्तनिकी।
अब देखो फिर से आप फुटबॉल को देखो, अगर आप फुटबॉल पर किक करते हो, यहां पर किक करते हो तो झटका सिर्फ यही नहीं लगेगा, यहां पर भी लगेगा, यहां पर लगेगा, यहां पर लगेगा। ठीक इसी तरह से जब हमारी पृथ्वी में कोई गतिविधि होगी तो उसके किनारे पर कई गतिविधियां होंगी, कई तरह की एक्टिविटी होगी, जिसको हम बोलेंगे विवर्तनिकी। इसी विवर्तनिकी का पर, जो जो परिणाम है वो ये है, हम देखेंगे कि इसी के माध्यम से हम पर्वतों का निर्माण कर देंगे। पर्वतों का निर्माण क्या होगा, इन्हीं प्लेटों के किनारे पर होगा। इन्हीं प्लेटों के किनारों पर ज्वालामुखी क्रिया भी हम देखेंगे। एक एक चीज को समझेंगे। हम भूकंप भी इन्हीं प्लेटों के किनारों पर देखेंगे। बहुत कुछ हम देखने वाले हैं। तो जो प्लेटों के किनारे इस पर जो भी एक्टिविटी होगी उसको बोलेंगे हम विवर्तनिकी। ठीक है, तो प्लेट समझ लिया हम लोग, विवर्तनिकी समझ लिया। अब ये समझते हैं कि आखिरी सिद्धांत क्या कहता है। यहां पर आइए, सिद्धांत क्या कहता है, नोट करते चलिएगा। नोट कर रहे हैं कि नहीं सब लोग? सब लोग नोट कर रहे हैं कि नहीं बताइए एक बार, सब लोग नोट कर रहे हैं कि नहीं? और बिल्कुल देखो, जो लोग क्लास में समय से आ गए होंगे, मैं आपको दावा करता हूं, आपको भरोसा दिलाता हूं, एक कंफ्यूजन लेकर नहीं जाओगे। इतना अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करके जाओगे कि इसी क्लास को, इसी टॉपिक को चाहे यूट्यूब पर पढ़ लेना, किसी ऑफलाइन पढ़े हुए स्टूडेंट से बात कर लेना, आप बहुत बेहतर तरीके से समझकर जाने वाले। जिद्दी बॉय कह रहे आपको इतना याद कैसे रहता है सर? <laughs> वो इस वजह से रहता है क्योंकि जब मैं मेहनत करता हूं तो अभी मैंने इससे पहले की क्लास में आपको क्या बताया था कि हमें अपनी प्रोडक्टिविटी को समझना होगा, हम कितने देर में क्या कर, कर पाते हैं, उसकी क्षमता को हमेशा जब बढ़ाते रहेंगे तो अपने आप याद रह जाए। क्लियर है? आप नोट कर रहे हैं ना? चले चले, लेकिन आप लोग लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं। नोट भले ही कर रहे हैं लेकिन लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं। चलो अब देखिए सिद्धांत क्या कहता है। तो ये जो सिद्धांत है ये कहता है पृथ्वी का निर्माण, पृथ्वी का जो निर्माण है वह कुछ छोटी बड़ी प्लेटों से हुआ है, वह कुछ छोटी बड़ी प्लेटों से हुआ है।
ठीक है, पृथ्वी का जो निर्माण है वह कुछ छोटी बड़ी प्लेटों से हुआ है। फिर आगे ये सिद्धांत कहता है यह जो प्लेटें हैं, देखो जो शब्द यूज करने जा रहा हूं ध्यान देना, यह जो प्लेटें हैं वह क्या है, आपस में गतिशील हैं, आपस में गतिशील हैं, अर्थात ये गति करती हैं। ये क्या है, गति करती हैं। अब एक बात बताओ, क्या यह जो सिद्धांत है वो कुछ वैसी ही बात नहीं कह रहा जैसी बात कल वैगनर ने और एफ बी टेलर ने कहा था? मतलब कल की क्लास में जब मैंने एफ बी टेलर का और वैगनर का सिद्धांत बताया था, कुछ वही बात यहां पे भी कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं ये प्लेटें आपस में गतिशील। इनका ये कहना है कि जो प्लेटें हैं, जो प्लेटें हैं वह सियाल की बनी हुई हैं और वह दुर्बलता मंडल, वह क्या है, दुर्बलता मंडल पर गति कर रही हैं। दुर्बलता मंडल पर क्या कर रही हैं, गति कर रही हैं। और इस गति का जो कारण है, जो गति का वो कारण है वह है संवहनीय तरंग या फिर संवहन तरंग, संवहन तरंग। ठीक, अभी मैं बताऊंगा, ठीक है, एक एक पॉइंट बताऊंगा। पहले इनका यह कहना है प्लेटों के गति के ही कारण, प्लेटों के गति के ही कारण बलित पर्वतों का निर्माण होता है। प्लेटों की गति के कारण ही ज्वालामुखी और भूकंप की क्रिया होती है। प्लेटों के गति के कारण ही जो महाद्वीप हैं वह क्या होते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर, और इन्हीं के कारण ही महासागरों का भी निर्माण होता है। प्लेटों के गति के कारण ही महासागरों का भी निर्माण होता है। ठीक, तो ये इन्होंने बात की। यहां पर देखो पृथ्वी का निर्माण छोटी बड़ी प्लेटों से हुआ, हमने समझ लिया। प्लेटें आपस में गतिशील हैं। अब देखो इसका क्या मतलब है। फिर से इस फुटबॉल को देखो, अगर इस फुटबॉल को आप क्या करो, जोर जोर से घुमाओ और बीच में कभी-कभी किक भी कर दिया करो, तो झटका लगेगा, लगेगा। और जब झटका लगेगा तो इसके वजह से क्या होगा, झटका लगते लगते हो सकता है कि किसी किनारे से यह टूट जाए। जैसे ही यह कहीं से भी इसमें छिद्र होगा, कहीं गैप बन जाएगा, तो उसमें से क्या होगा, हवा निकलने लगेगी।
राज जी कह रहे हैं सर प्लेलिस्ट बना दीजिए। भैया प्रभु प्लेलिस्ट बना हुआ है, चैनल पर जाइए, वर्ल्ड ज्योग्राफी का छह वीडियो इससे पहले गई हैं, छह का प्लेलिस्ट बना हुआ है। इंडियन ज्योग्राफी की एक क्लास गई है उसका बना हुआ है, स्ट्रेटजी का प्लेलिस्ट बना हुआ है। देख तो लिया करो कुछ भी, मतलब देखो पहले जाके कुछ, यहां पर आओ और बीच में मत बोलो, ठीक है, पहले टॉपिक को समझो, है ना। तो हमने कहा कि अगर आप इस पर किक करोगे और किक करते रहोगे तो यहां से हो सकता है टूट जाए और फिर यह एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो जाए। तो हमारी जो पृथ्वी है, जो हमने कहा ये जो पृथ्वी है ये भी कुछ टुकड़ों से जुड़कर बनी है, तो इसमें भी प्लेटें क्या होती हैं एक दूसरे के, जब क्या होगा इस कंडीशन में, जैसे मान लो ये हमारी पृथ्वी और यह कुछ मैं जो है कि ऊंची, कुछ जो है कि नीची जो है कि प्लेटें बना रहा हूं, ठीक है। तो जो ऊंचे उठे हुए भाग हैं समझ सकते हो महाद्वीप है, और जो नीचे धसे हुए भाग हैं इन पर महासागर है। अब बताओ कि जब यह टुकड़ों से कुछ हमने बड़े बड़े टुकड़े ले लिए, इसमें बड़े छोटे टुकड़े टोटल मिलाकर सौ इनकी संख्या है। तो अब ऐसे में इन पर अगर इन प्लेटों पर गति होगी, जैसे इसके नीचे क्या है, मैग्मा भरा है, हमने क्या बोला था सौ से लेकर दो सौ किलोमीटर में क्या है, मैग्मा है, राइट। अच्छा, ये जो जहां पर मैग्मा है, यह जो मैग्मा भरा हुआ है, इसका क्या है, तापमान बहुत ज्यादा है। और जब तापमान ज्यादा होगा, जैसे कि आप सब लोगों ने देखा होगा कि आप सब्जी बनाओ या दाल बनाओ, कढ़ाई में कुछ बनाते हो, भगोने में कुछ बनाते हो, तो जब उसको आप रख देते हो पकने के लिए तो उसमें भाप बनता है, भाप बनता है, अर्थात जब वो कोई चीज खौलने लगती है तो भाप बनाती है और उस बर्तन को गिरा देती है। जैसे मुझे जब चावल बनाना होता है तो मुझे कुकर का चावल पसंद नहीं है और कुकिंग में बहुत अच्छी करता हूं, तो फिर मैं क्या करता हूं, भगोने में चावल बनाता हूं। लेकिन उसमें दिक्कत एक ये होती है कि भगोने में जब चावल आप बनाते हो किसी बर्तन में कुकर के अलावा, तो आपने चावल में पानी डाला और उसको चालू कर कुछ देर के लिए ढकते हो, लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ देर के बाद वो बर्तन को जिससे आपने ढका है, चावल का जो भाप है उसको गिरा देता है, उसमें से बबल्स उठने लगते हैं। ये बबल्स क्या है, एनर्जी है ना, ये हीट है एक प्रकार की। अब यहां पर पृथ्वी के अंदर भी जब हीट ज्यादा है तो ये हीट क्या करेगी, यहां पर जगह जगह पर झटका मारती है, जगह जगह पर झटका मारती है। और देखो क्या है, चूंकि पृथ्वी क्या है, गोल है, तो इसमें एनर्जी क्या होगी, सर्कुलेट करती रहती है। आपने एक चीज सोच सुना होगा, कई बार कहा जाता है, जैसे मेरे साथ मेरे साथ भी हुआ, तो एक बार मैं डॉक्टर साहब के पास गया और मैंने डॉक्टर साहब से कहा कि साहब सिर में बहुत दर्द हो रहा है।
है ना। और मैंने कहा पेट में ऐंठन भी हो रही है। उन्होंने कहा आपको गैस बन गई है। अरे मैंने कहा सर गैस कैसे बन जाएगी, है ना, इतनी वायुमंडल में गैस है, वहीं पर बने, हमारे पेट में क्यों बनेगी? तो उन्होंने कहा ना आपके पेट में गैस है, वही गैस ऊपर चढ़ गई है तो सर में दर्द हो रहा है। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा गैस भी कहां कहां चढ़ रही है। अब इसी तरह से इसमें देखो, आपके पेट में कुछ अपच हुआ तो गैस इधर से उधर जा रहा है, कहीं जहां चाहे वो दर्द दे देता है, दे देता है। अब इसमें एनर्जी है, अब एनर्जी जिधर चाहेगी घूमेगी, है ना, इसी में घूमेगी। अब एक चीज समझना, जब एनर्जी घूमने वाली एनर्जी में फोर्स ज्यादा हो, वह क्या करेगी, उसके ऊपर जो चीज है उसको भी अपने साथ लेकर आगे बढ़ेगी। जैसे कल मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, आज भी दे रहा हूं। आप क्या करना, बारिश का मौसम अभी आएगा, मैंने बहुत किया है। बारिश के मौसम में हम क्या करते हैं, कागज के टुकड़े का नाव बनाते हैं और कागज के टुकड़े का नाव बनाकर पानी पर रख देते हैं। नाव किधर जाती है? जैसे मान लो मैं यहां, आप हो मान लो, ठीक है, आप यहां पर बैठे हो और आपने नाव बनाया, नाव में आपने एक चिट्ठी डाल दी, आपने एक प्रेम पत्र डाला। अब प्रेम पत्र आपने डाला और सोचा कि पानी क्या होगा, इधर जा रहा है, उसका घर भी उधर ही है। आपने आवाज दे दिया कि हमने देखो लेटर डाल दिया है और ये जहाज के माध्यम से जा रहा है, हमारा प्रेम पत्र स्वीकार करो। आपने क्या किया, अभी नाव में प्रेम पत्र डाला है, तब तक किसी ने क्या किया, पानी को ऐसे थोड़ा सा उसको अपने घर से पानी को बाहर निकाला। अब पानी का डायरेक्शन चेंज हो गया, मालूम चला कि दूसरे पड़ोसी के यहां आपका प्रेम पत्र पहुंच गया, क्योंकि उस पानी की नाव की अपनी कोई एनर्जी है नहीं। पानी जिधर जाएगा उधर क्या हुआ, नाव चला गया। अब आपका जो पड़ोसी है वह आपके प्रेम पत्र को पढ़ रहा है। बरसात का मौसम में किसी के दूसरे के हाथ में प्रेम पत्र लग गया, अब इसमें आपकी कोई गलती थी नहीं, है ना, आपकी कोई गलती थी नहीं। गलती किसकी थी? पानी की, क्योंकि नाव को तो पता ही नहीं था कि दिल का जुड़ाव इधर है कि उधर है। पानी उधर चला गया तो जुड़ाव उधर पहुंच गया। ठीक इसी तरह से हमारी पृथ्वी के अंदर बहुत बड़ी मात्रा में एनर्जी फ्लो करती है। ठीक उसी तरह से जैसे कि मैंने अभी कढ़ाई वाला एग्जाम्पल दिला, कढ़ाई में कुछ बनाते हो उसमें जब बबल्स उठते हैं तो ऊपर की चीजों को गिरा देता है ना, एनर्जी होती है ना। ठीक इसी तरह से इसमें एनर्जी होती है और यह एनर्जी जिधर जाती है अपने ऊपर की प्लेट को नाव की तरह लेकर जाती है।
अब जिधर जिधर एनर्जी जा रही है उधर उधर नाव जाएंगे। कंडीशन क्या होगा? कंडीशन यह हो सकता है कि दो नाव एक हो रहा है, इधर से भी पानी आ रहा है, है ना, और इधर से जब पानी आ रहा है तो वह एक नाव को इधर से लेकर, इधर से भी पानी, मान लो बीच में गड्ढा है, है ना, इधर से भी पानी आ रहा है, इधर से ये नाव आई, इधर से ये नाव आई, दो नाव क्या होंगी, टकरा जाएंगी। और जिसकी नाव भारी होगी वो अपनी जगह, और जो हल्की नाव होगी उसको उठा देगा। जैसे इधर से खली आए और इधर से आप आओ, मैं अपना एग्जांपल नहीं लूंगा, दोनों टकरा जाओ, खली क्या करेगा, आपको उछाल देगा, वो भी नाव है, उसकी अपनी एनर्जी है। ठीक इसी तरह से यहां पर जब दो दोनों तरफ से एनर्जी आएगी तो ये नाव क्या होंगी, टकरा जाएंगे। अब एक चीज समझो कि यह जो यहां से नाव जा रही है, ठीक है, यह नाव जा रही, इसी तरह से पृथ्वी के संदर्भ में देखो, एक टुकड़ा इधर से, एक टुकड़ा इधर से आ सकता है। यहां से एनर्जी जो उठी वह, रुकिए इसका कलर चेंज कर देता हूं तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा। हाँ, यहां से एनर्जी इस डायरेक्शन में जा रही है, यहां से एनर्जी इस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक ऐसे। अब दो तरफ से एनर्जी आ रही है, दोनों को क्या करेगी, टकरा देगी। लेकिन एक चीज समझना, यहां पर एक और टुकड़ा है ना, तो इससे क्या हुई, यह दूर हुई, तो यहां पर क्या होगा, यह भी तो कंडीशन हो सकती है कि यहां से एक एनर्जी इधर भी आ रही हो, तो यहां से एक टुकड़ा क्या हो जाएगा इस डायरेक्शन में। अर्थात यह भी हो सकता है कि भैया आपने, आप यहां पर बैठे हो, आपका दोस्त इधर बैठा है, बीच में एक ऊंचा भाग है, इधर का पानी इधर जा रहा है, इधर का पानी इधर जा रहा है, आपने नाव अपनी इधर रख दी, वो आपके दोस्त के पास, इन्होंने नाव इधर रख दी, अब इनके दोस्त के पास, दोनों के एनर्जी क्या है, अलग अलग डायरेक्शन। ठीक इसी तरह से प्लेटें भी क्या कर सकती हैं, यह एक दूसरे के सामने आ सकती हैं, एक दूसरे से दूर जा सकती हैं। और कई बार क्या होगा, आपने देखा होगा कि डबल नालियां होती हैं, ठीक ऐसे कोई आपने गली देखा होगा, एक तरफ इधर पानी जा रहा है, एक तरफ इधर पानी जा रहा है, तो दो नाव या दो जो है कि लेटर एक दूसरे के पैरेलल भी गति कर सकते हैं। ठीक इसी तरह से पृथ्वी में अगर आप देखें तो हमारी पृथ्वी ऐसे टुकड़े से बनी, तो यह भी तो हो सकता है यह इस, यह टुकड़ा इस डायरेक्शन में और यह टुकड़ा इस डायरेक्शन में गति करे। क्लियर? अब बताओ यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, सब लोग बताओ अच्छे।
गुड गुड गुड। चलिए अगले फैक्ट पर बढ़ जाते हैं, पॉइंट पर बढ़ जाते हैं। तो हमने क्या कहा? हाँ, हमने कहा कि प्लेटें आपस में गतिशील हैं और इन प्लेटों की गति का कारण क्या है? संवहनीय तरंगें। इसका मतलब यह है, समझिएगा, कि मैं ये कहूँ कि कोई प्लेट एक्स है, एक्स प्लेट की जो है कि किसी एक स्थान से इस डायरेक्शन की ओर गति कर रही है, तो यह जो गति है, इस गति का कारण क्या होगा? क्या प्लेट की अपनी कोई गति होती है या फिर वह संवहनीय तरंगों के माध्यम से वह जिस तरह जिस डायरेक्शन में संवहनीय तरंगे जाएँगी उसी डायरेक्शन में प्लेट भी क्या कर जाएगी, मूव कर जाएगी। इसको समझने के लिए हमें इस एग्जाम्पल को देखना होगा। मैंने आपको कल बताया था कि यह जो हमारा प्रायद्वीपीय भाग है ना, ये वाला, यह कहां था? पहले यहां पर जुड़ा हुआ था और यहां से टूटकर इधर से गति करते हुए यहां पर पहुंचा। इसका मतलब यह है कि यह जो हमारा प्रायद्वीपीय भाग है, यहां से यहां जब आया होगा तो संवहनीय तरंगे इसको लेकर आई होंगी, ना कि यह खुद चलकर आएगा। यह जो भाग है प्रायद्वीपीय भाग, यह दरअसल एक नाव है जिसके नीचे से पानी इधर बहा होगा। यहां पर पानी से तात्पर्य है संवहनीय तरंग। ठीक इसी तरह से ये देखो नॉर्थ अमेरिका, ये साउथ अमेरिका। पहले माना जाता है कि ये एक दूसरे से जुड़े थे और क्या हुआ, इनके नीचे संवहनीय तरंगे इस डायरेक्शन में चली और इन दोनों को यहां पर पहुंचा दिया, अलग कर दिया। तो जो संवहनीय तरंगे हैं वही क्या करती हैं, प्लेटों को विस्थापित करती हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाते हैं। और इन्हीं संवहनीय तरंगों से अब हम कुछ चीजों को देखेंगे और समझेंगे। तो क्या यहां तक की चीजों को हम समझ पाए? क्या हम यहां तक की चीजों को समझ पाए? आप देखिए, तो हमने कहा यह जो सिद्धांत है, यह जो सिद्धांत है यह भी क्या करता है, महाद्वीप, महाद्वीप और महासागर के गति की बात करता है, महासागर के गति की बात करता है। यह जो सिद्धांत है ये भी महासागर, और इस गति के माध्यम से वह कई चीजों को प्रमाण प्रस्तुत करता है। ये जो सिद्धांत है इसका जो विकास है, यह विकास किसी एक व्यक्ति ने नहीं किया। इस सिद्धांत का जो विकास है किसी एक व्यक्ति ने नहीं किया।
दरअसल इसके विकास में वेगनर का भी योगदान है और एक तरह से देखा जाए तो एफ बी टेलर का भी योगदान है। इसी तरह से अगर हम देखें तो इसमें कुछ नाम आते हैं जैसे मैकेंजी, पार्कर और हैरी हैश, ठीक है, और मैकेंजी, पार्कर, है ना, मॉर्गन, हैरी हैश, बहुत से ज्योग्राफर का योगदान आता है। और बहुत से ज्योग्राफर्स ने अलग-अलग थ्योरी दी जिनको सम्मिलित रूप में अगर हम देखें तो 1960 के दशक में, 1960 के दशक में सम्मिलित करके इनके सभी के विचारों को सम्मिलित करके एक सिद्धांत विकसित हुआ जिसको बोलते हैं प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, जिसको बोलते हैं प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। ठीक, देखो जितना आपको लिखना चाहिए पूरा खुद मैं लिखते चल रहा हूं, ठीक है, मैं खुद उतना लिखते चल रहा हूं। अब, अब ये जो सिद्धांत है, जैसा कि हमने कहा, ये 7 बड़ी प्लेटें, 20 छोटी प्लेटें और टोटल 100 प्लेटों से यह मिलकर पूरे पृथ्वी पर होने वाली गतिविधियों को क्या करता है, डिसाइड करता है। इस सिद्धांत में जो सबसे प्रमुख है वह है प्लेटों का किनारा। सबसे प्रमुख या जो है कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण, सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो फैक्ट है या कॉन्सेप्ट है वह क्या है, वह है प्लेटों का किनारा, प्लेटों का किनारा। तो अब हम बात करते हैं प्लेट और प्लेटों के किनारों। अभी तक हमने जो प्लेटें देखी, हमने 7 प्लेटें देखी बड़ी, कौन सी थी? नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, साउथ अमेरिकी प्लेट, अंटार्कटिका प्लेट, ठीक है, यूरेशियन प्लेट, है ना, पैसिफिक प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ठीक है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ठीक है, यही थे। और अफ्रीकी प्लेट, है ना, एक और छूट गया है अफ्रीकी प्लेट। अब देखिए जो प्लेटें हैं, जैसे कि हमने कहा, ये क्या करेंगी, गति करेंगे। और गति जब प्लेटें क्या करेंगी, गति करेंगी, तो इसमें तीन कंडीशन होगी, तीन कंडीशन। कई बार प्लेटें क्या होंगी, एक दूसरे से दूर होंगी, प्लेटें एक दूसरे से प्लेटें क्या होंगी, एक दूसरे से दूर होंगे। जैसे कि मैंने यहां पर आपको बताया, प्लेटें आप देख सकते हैं, ये वाली प्लेट इस डायरेक्शन में, ये प्लेट इस डायरेक्शन में। तो जब प्लेटें एक दूसरे से दूर होंगी तो इनको बोलेंगे अपसारी प्लेट, इनको बोलेंगे अपसारी प्लेट। दो प्लेटें जो एक दूसरे से दूर जाएंगी उनको बोलेंगे अपसारी प्लेट। एक कंडीशन यह भी होगी कि एक दूसरे की तरफ आएंगे, एक दूसरे की ओर आएंगे, और जब एक दूसरे की ओर आएंगे तो इनको बोलेंगे अभिसारी प्लेट, इनको बोलेंगे अभिसारी प्लेट। अभिसारी प्लेट, देखिए अपसारी में क्या हो रहा था, मान लेते हैं एक प्लेट इस डायरेक्शन में जा रही है, एक प्लेट इस डायरेक्शन, क्यों जाएगी अभी बताऊंगा। अभिसारी में क्या होगा, एक प्लेट इस डायरेक्शन से और सेम डायरेक्शन में इधर से। और तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि प्लेटें एक दूसरे के समानांतर, एक दूसरे के समानांतर, एक दूसरे के समानांतर, ठीक है। अब देखो इसमें क्या, अपसारी प्लेट में क्या हो रहा है कि प्लेटें एक दूसरे से टूटकर दूर जा रही, इसमें एक दूसरे की तरफ आ रही। इसमें क्या होगा, एक प्लेट इस तरह और एक प्लेट इस तरह, आपस में रगड़ खाते हुए आगे बढ़ेंगे। तो जो प्लेटों की गति है इसके आधार पर ये तीन कंडीशन क्रिएट होती है। तो एक को बोलेंगे अपसारी प्लेट, एक को बोलेंगे अभिसारी प्लेट और एक को बोलेंगे समानांतर प्लेट, ठीक है, ये चीज। अब जो हमने कहा प्लेटें हैं, जो प्लेटें हैं वह क्या हो सकती हैं, या तो महाद्वीपीय हो सकती हैं, महाद्वीपीय हो सकती हैं, या फिर प्लेटें क्या हो सकती हैं, महासागरीय हो सकती हैं, महासागरीय। जैसे महाद्वीपीय प्लेट का एग्जांपल हम क्या ले सकते हैं, नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, साउथ अमेरिकी प्लेट और अफ्रीकी प्लेट, है ना। इसी तरह से जो महाद्वीप वाले प्लेट है उनको महासागरीय प्लेट में किसका एग्जांपल ले सकते हैं, प्रशांत महासागरीय प्लेट, प्रशांत महासागरीय। अब देखो अगर प्लेट क्या है, महाद्वीपीय है, समझिएगा, अगर प्लेट महाद्वीपीय है तो इसकी क्या होती है, इसकी मोटाई अधिक होती है। अब मैं जिस लेवल पर आपको पहुंचा रहा हूं, अब इस सिद्धांत के माध्यम से जिस लेवल पर मैं आपको पहुंचा रहा हूं, अगर आपने ये समझ लिया, मैं सही बता रहा हूं, आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है, ठीक है, समझ। यहां पर तो हमने कहा कि जो महाद्वीपीय प्लेट है इनकी मोटाई क्या है, अधिक है, लेकिन इनका घनत्व तो क्या है, कम है, इनका घनत्व तो कम है। अब एक चीज समझो कि मान लो यहां पर एक टेबल है, ठीक है, और मैं इधर क्या करूं, ज्यादा वजन रख दूं, इधर कम रखूं, तो क्या यह स्टेबल रह पाएगा?
क्या यह स्टेबल रह पाएगा? नहीं रह पाएगा। और क्यों नहीं रह पाएगा? क्योंकि डिसबैलेंस क्रिएट हो जाएगा। इसलिए मैं इधर क्या करूंगा, कोई ऊंची चीज रखूंगा तो हल्की चीज, और इधर क्या रख दूंगा, कुछ भारी चीज, भली छोटी हो लेकिन भारी। जो पृथ्वी है ये भी अपनी स्थिरता को प्राप्त करने के लिए इसने अब जो बनाया है खुद को, तो वह क्या है, स्थलीय जो भाग हैं वह हल्के तत्वों से बने हुए हैं। इसीलिए महाद्वीपीय भाग, इनकी मोटाई अधिक होने के बावजूद इनका घनत्व तो क्या है, कम है, क्योंकि इनका जो निर्माण है वह हल्के तत्वों से हुआ है। वहीं जो महासागरीय प्लेटें हैं ये पतली होती हैं। आप देखो महाद्वीपीय प्लेटें हमें दिख रही हैं, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ये स्थलीय भाग है ऊपर उठे उठे। महासागर का क्या है, उसका बॉटम ही तो है जिसके ऊपर जल है, लेकिन वो बॉटम कमजोर नहीं है। वह पतली जरूर है लेकिन वो भारी तत्वों से बनी, वह भारी तत्वों से बनी। इसी के कारण तो पानी का इतना भार वह सह पाती हैं। अगर कमजोर चीज से बनी होती तो इतना पानी का भार वह उठा नहीं पाते। आप देखो एक बाल्टी आप पानी उठाते हो, आपकी सांस फूल जाती है, है कि नहीं? और सोचो महासागरों ने तो कितना ज्यादा जल को धारित किया हुआ है। तो प्लेटें क्या हो सकती है, महाद्वीपीय हो सकती है, महासागर। और यह सभी प्लेटें क्या करेंगी, आपस में गति करेंगे, आपस में ये क्या करेंगी, गति करेंगे। और जब आपस में गति करेंगी तो हमने कहा कि कई बार यह एक दूसरे की ओर आएंगी, तो यहां पर प्लेटें क्या होंगी, टकराएंगी। अगली कंडीशन में क्या कहा हमने कि दो प्लेटें अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगी, तो यह क्या होगा, कहीं से यह टूटकर अलग होंगी। और तीसरी कंडीशन में हमने कहा कि एक दूसरे के पैरेलल ये गति करेंगे। अगर हमने प्लेटों में आपस में गति को समझ लिया तो इसका मतलब इस सिद्धांत को समझ लिया। अब देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जब यहां पर आप देख पा रहे हैं तो यह जो प्लेटें हैं, दोनों प्लेटें यहां पर क्या होंगी, टकराएंगी। यहां पर क्या होगा, टूटेंगी, और यहां पर बीच में क्या होगा, एक दूसरे से घर्षण करेंगी, फ्रैक्शन करेंगे। अर्थात ये जो प्लेटों का यहां पर जो किनारा विकसित हो रहा है, विकसित हो रहा है, इसी किनारे पर अब हमें दिखेंगे बलित पर्वत, फोल्डेड माउंटेन बनते हुए। इसी किनारे पर दिखेगा ज्वालामुखी का प्रक्रम, और इसी के किनारे पर दिखेगा भूकंप, और इसी के साथ बहुत सी चीजें। तो अब हमें क्या करना है, प्लेटेड को, प्लेटों के एक एक किनारों को लेना है और उसको देखना और समझना है। तो जो सबसे पहली कंडीशन हो सकती है वह है, उसको बोलते हैं अपसारी किनारा। अपसारी किनारा, क्लियर? यहां तक समझ पाए कि नहीं? यहां तक समझ पाए कि नहीं?
सब लोग बताइए, समझ पाए कि नहीं? क्लियर? चल आइए, तो अब देखिए अपसारी किनारा। अपसारी अपसरण का मतलब क्या होता है? जब कोई दो चीजें, कोई दो वस्तुएँ या चीजें एक दूसरे से दूर, एक दूसरे से दूर जाते हैं तो इनको बोलते हैं अपसरण। प्लेटों के संदर्भ में क्या होगा? जब दो प्लेटें, दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जाएँ, एक दूसरे से दूर जाएँ। अब दूर का मतलब यह है कि मान लो यह एक प्लेट था, ठीक, यह एक प्लेट है, और कोई भी जो प्लेट होगी, मैंने कहा कि उसके नीचे क्या होगा, मैग्मा होगा, संवहनीय पद तरंगे उठेंगी, वहाँ पर गला हुआ पदार्थ होगा। तो यह जो भाग है, यह जो भाग है, ठीक है, इस रूप में है, और यहाँ पर क्या है, एनर्जी है। अब मान लो इस एनर्जी ने बार-बार यहाँ से निकलने का प्रयास किया, धीरे-धीरे क्या करेगा, यह इस पर झटका मार रहा हो। देखिए यहाँ से एनर्जी बार-बार ऊपर आने का प्रयास कर रही है, तो अचानक तो इसको ये तोड़ नहीं देगी, तो यहाँ पर झटका मार रही होगी, और जब इसको तोड़ नहीं पा रही होगी तो झटका मारकर इधर डायरेक्शन में और एनर्जी इधर जा रही होगी। अर्थात यह जो एनर्जी है ऊपर उठ रही होगी, यहाँ टकराकर कुछ एनर्जी इस डायरेक्शन में, कुछ एनर्जी इस डायरेक्शन में मूव कर रही होगी। यही तो हो रहा होगा, यही हो रहा होगा ना। जैसे मान लो कुछ लोग ऐसे आए, इस पर टकराए, तो टकरा के इधर जा सकते हैं, फिर इधर जा सकते हैं, जिसकी जिधर एनर्जी होगी। अब देखो क्या होगा, यहाँ से ये भाग टूट जाएगा, और जब टूट जाएगा तो फिर क्या होगा, जब ये टूट जाएगा तो टूटने के बाद जो एनर्जी इधर जा रही तो इसके ऊपर का जो टुकड़ा है इस डायरेक्शन में और इसके ऊपर का जो टुकड़ा है इस डायरेक्शन में गति कर जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि दो एक प्लेट टूट कर अब क्या होगी, उनका अपसरण होगा। तो प्लेट, यह जो प्लेट है इस डायरेक्शन में, यह प्लेट इस डायरेक्शन में गति कर जाएगी। और जब गति कर गई, देखो तो यहां पर क्या देख पा रहे हैं हम लोग, यहां पर हमने देखा कि एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, और दूर जाने का मतलब है यह टूट कर दूर जा रही है। अब एक चीज समझो कि जब यहां पर एनर्जी टूटकर यह इधर चलेगी, इधर चलेगी, तो यहां पर क्या कोई गहरा खाई बन जाएगा? क्या यहां पर कोई खाली स्थान रहेगा क्या? नहीं ना। यहां पर क्या होगा, चूंकि तोड़ कौन रहा है, यह एनर्जी है मैग्मा, तो धीरे धीरे मैग्मा यहां पर निकलता रहेगा, ठंडा होता रहेगा, मैग्मा निकलेगा, ठंडा होता रहेगा। और मैग्मा के निकलने और ठंडा होने से यहां पर एक नई चीज बन गई। पहले तो ये चीज नहीं थी ना, पहले तो ये चीज थी नहीं। जैसे ये एक फर्श है, इस फर्श से नीचे से मैग्मा निकले और इसको दो भागों में डिवाइड कर दे और निकल के यहां पर जो है कि ठंडा हो जाए, तो अब क्या हो गया, नई चीज बन गई। तो चूंकि जहां पर अपसारी किनारा होता है वहां पर प्लेटें जब एक दूसरे से दूर जाती हैं तो उनके बीच में क्या बनता है, एक दरार बनता है, उनके बीच में एक भ्रंश बनता है, और इस दरार और भ्रंश के बीच से गला हुआ पदार्थ आता है, गला हुआ पदार्थ बाहर आता है। और जब ये गला हुआ पदार्थ बाहर आएगा तो एक नई आकृति, एक नई आकृति का निर्माण करेगा। और जब नई आकृति का निर्माण करेगा तो इस किनारे को बोलेंगे रचनात्मक किनारा, इसको बोलेंगे रचनात्मक किनारा। और रचनात्मक किनारा क्यों? क्योंकि यहां पर निकला हुआ पदार्थ एक नई चीज की क्या कर रहा है, रचना कर रहा है। क्या हम लोग समझ पाए? क्या हम लोग समझ पाए? इसको देखने के लिए देखो, हाँ, यहां पर देखने के लिए आप देखो, यह प्लेट, एक प्लेट ये है, एक प्लेट ये है, दोनों प्लेटों के नीचे क्या है, एस्थेनोस्फीयर है, जिसको मैंने पृथ्वी की आंतरिक संरचना में बताया था, आज भी बताया। यहां से प्लेटें क्या होंगी, टूटकर अलग होंगी, और जब टूटकर अलग होंगी तो इस चीज को यहां पर देख सकते हो। यहां पर देखो, यह जो प्लेट है नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, ये टूटकर इधर गई, इस साउथ अमेरिकी प्लेट टूटकर यहां, पहले जो सब जुड़े हुए थे, ये अफ्रीका इससे जुड़ा हुआ था, ये इससे जुड़ा हुआ था, टूट कर अलग गया। जब अलग गया तो बीच में देखो यहां पर पदार्थ निकल रहा है, और यही जो पदार्थ है यह लगभग चौदह किलो, चौदह हजार किलोमीटर लंबे एक जो है कि महासागरीय पर्वतीय तंत्र का निर्माण करता है और इसका नाम है मध्य अटलांटिक कटक। ये जो मध्य अटलांटिक कटक है ये क्यों बना? क्योंकि ये प्लेट इस डायरेक्शन में, यह प्लेट इस डायरेक्शन में, यह तो इस डायरेक्शन में है। अर्थात जब प्लेटें एक दूसरे से दूर जाती हैं तो नीचे का जो गला हुआ पदार्थ है निकलेगा, ठंडा होगा, निकलेगा, ठंडा होगा, और निकलते और ठंडा होते रहने से यहां पर एक नई संरचना बनेगी और यही क्या है? कटक। क्लियर? क्लियर? क्या हम इसको समझ पाए? अब देखो, जहां ये हमने क्या देखा, यह है आपका रचनात्मक किनारा, रचनात्मक किनारा। अब देखो इस रचनात्मक किनारे पर हमने देखा, और इसको हमने रचनात्मक किनारे क्यों कहा? क्योंकि यहां पर प्लेटों में क्या हो रहा था, अपसरण की क्रिया हो रही थी, और प्लेटें क्या हो रही थी, प्लेटें एक दूसरे से, एक दूसरे से क्या कर रही थी, दूर जा रही थी। प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही थी और प्लेटों के एक दूसरे से दूर जाने के कारण यहां पर नई आकृति बनी। लेकिन इस अपसरण की क्रिया से यहां पर क्या होगा, यहां पर भूकंप आएगा, यहां पर ज्वालामुखी भी होगा। अर्थात सिर्फ नई आकृति नहीं बनेगी बल्कि भूकंप और ज्वालामुखी आएगा। भूकंप कैसे आएगा समझो। मैंने कहा कि यह कोई स्थलीय भाग था, एक भाग था, इसके नीचे मैग्मा भरा हुआ था। अब ये जब मैग्मा बार-बार यहां पर आकर टक्कर मारेगा तो इसमें झटका लगेगा। कोई चीज अचानक तो नहीं टूटती है ना, धीरे-धीरे यहां पर झटका लग रहा है। तो भूकंप सबसे पहले यहां पर कब आएगा, जब नीचे से मैग्मा इसको झटका मारता रहे। जब जब झटका मारेगा भूकंप आएगा। फिर अल्टीमेट क्या होगा, ये टूट जाएगा। और कोई चीज टूटती है तो झटका जरूर लगता है, जैसे आपको तो इसका बहुत अच्छा अनुभव है। फिर से क्या हुआ, भूकंप आया। जब टूट गई अलग हो गई, और अलग हो गई तो यहां पर दरार बना। अब दरार से जब गला हुआ पदार्थ आएगा, फिर से इनको दूर करेगा, फिर से क्या होगा, यहां पर भूकंप लग। अच्छा देखो, एक बार गले हुए दरार से मैग्मा आया तो ऐसा तो थोड़ी है कि पूरा मैग्मा एक साथ निकल जाएगा। साल भर दो साल भर निकला, फिर ठंडा हो गया, फिर से नीचे से मैग्मा आएगा कुछ समय बाद, और यहां पर कमजोर भाग है, फिर से मैग्मा निकलेगा, ठंडा होगा, मैग्मा निकलता रहेगा, ठंडा होता रहेगा, और जब जब मैग्मा निकलेगा तब तक यहां पर भूकंप आया।
और चूंकि यहां से मैग्मा क्या हो रहा है, निकल रहा है, बार बार निकल रहा है, इसलिए यहां पर क्या होगा, बार बार ज्वालामुखी की क्रिया होगी। और एक चीज और समझ लो कि ज्वालामुखी की क्रिया जब भी होगी, जब भी ज्वालामुखी की क्रिया होगी भूकंप जरूर आएगा। जब भी ज्वालामुखी की क्रिया होगी भूकंप जरूर आएगा। समझ रहे हो क्यों? कि ज्वालामुखी का मतलब ही क्या है, नीच पृथ्वी के किसी हिस्से में, हिस्से को तोड़कर मैग्मा ऊपर आने का प्रयास कर रहा है। ठीक है, क्लियर। तो जो रचनात्मक किनारे होते हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि रचनात्मक किनारों पर सिर्फ और सिर्फ किसी नई आकृति की रचना होती है, तो कहना नहीं, ऐसी बात नहीं। रचनात्मक किनारों पर विनाशात्मक क्रियाएं, क्रियाएं भी होती हैं, भूकंप और ज्वालामुखी भी आते हैं। तो हमारी पृथ्वी के, पृथ्वी के जिन हिस्सों में रचनात्मक किनारे होंगे वहां पर क्या होगा, भूकंप आएगा, वहां पर ज्वालामुखी आता ही रहेगा। और ऐसे किनारे भूकंप और ज्वालामुखी के दृष्टिकोण से संवेदनशील। प्रश्न आएगा कि यहां पर जो रचनात्मक किनारा है क्या सिर्फ अटलांटिक महासागर? नहीं, अटलांटिक महासागर में भी है, पर जो है कि हिंद महासागर में भी है और कुछ मात्रा में प्रशांत महासागर में भी देखने को मिले। तो पृथ्वी के अलग-अलग क्षेत्रों में हमें रचनात्मक किनारे देखने को मिलते हैं। तो क्या हम इस रचनात्मक किनारे को समझ पाए? क्या हम अपसारी और रचनात्मक किनारे को समझ पाए? सब लोग बताइए, सब लोग बताइए। चलो तो आज इतना ही रखते हैं और इसके आगे के सेशन को कल हम लोग लेकर बढ़ेंगे। इसके आगे के सेशन को कल रखेंगे। पूजा कौन मैग्मा क्या होता है बच्चे? अगर मैं इससे पीछे की क्लासेस देख लो, अगर सपना सचमुच का सच्चा है तो पीछे की क्लासेस देख लो। मैग्मा क्या होता है बहुत बेसिक चीज है, हजार बार बता चुका हूं, पीछे की क्लासेस देखिए तब इसको देखिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। आज इतना ही रखते हैं, ठीक है, आज इतना ही रखते हैं, फिर इसके आगे की जर्नी हम लोग कल तय करेंगे। Okay, thank you so much, thank you so much, thank you.